तो गाइस इस बार की रेसलमेनिया तो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल थी क्योंकि वहाँ पर हमें देखने को मिले थे WWE के फैंस, रियल फैंस आए थे काफ़ी टाइम बाद WWE के अंदर। तो कह सकते हैं काफ़ी सारे लोगों की अटेंशन यहाँ पर WWE के ऊपर आ गई थी। तो इसी के ऊपर कह सकते हैं काफ़ी सारे लोगों ने रिएक्ट करा, लेकिन दो लोगों ने यहाँ पर रिएक्ट करा जो कि बॉलीवुड से हैं, यानी कि Raftaar और Varun Dhawan ने इस चीज़ के ऊपर कुछ रिएक्ट करा है। Roman Reigns को यहाँ पर Raftaar ने एक मैसेज भी सेंड किया, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ क्या मैसेज है। तो वीडियो काफ़ी ना कमाल की होने वाली है, इसको लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि इस बार की रेसलमेनिया कितनी ज़्यादा कमाल की थी, वहाँ पर हमें रियल फैंस देखने मिले थे, तो काफ़ी सारे लोगों की अटेंशन उसके ऊपर थी, काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर रेसलमेनिया को देखा था। तो सबसे पहले मैं आपको Varun Dhawan का यहाँ पर एक ट्वीट बताऊं, जहां पर आप देख सकते हो उन्होंने यहाँ पर हैशटैग Wrestlemania 37 लिखा और लिखा है remember watching it last year in lockdown where there was no live gate but this year crowds are back, love the Mania event. तो उन्होंने बताया कि लास्ट ईयर तो यहाँ पर क्राउड नहीं थी, लेकिन इस बार यहाँ पर क्राउड आ गई है, तो उनको भी यहाँ पर जो रेसलमेनिया को देख के काफ़ी है ना बढ़िया लगा। तो Varun Dhawan आपको पता है कि WWE के वो भी काफ़ी बड़े फैन फैन है, यहाँ पर WWE को वो देखते हैं, साथ ही काफ़ी सारे WWE सुपरस्टार से वो यहाँ पर मिल भी चुके हैं। तो इसको लेके कह सकते हैं उनका ये ट्वीट था जो कि उन्होंने यहाँ पर करा। साथ ही मैं आपको Raftaar की बताऊँ, जहाँ पर Raftaar ने भी शायद इस बार की रेसलमेनिया देखी और उन्होंने यहाँ पर Roman Reigns को एक कह सकते हैं मैसेज यहाँ पर सेंड करा, जहाँ पर उन्होंने लिखा है बमर ये बमर ये है कि Edge is not a champion but congrats to Roman, epic show put up by the WWE. तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर एज तो यहाँ पर चैंपियन बने नहीं है, जो कि काफ़ी सारे लोगों को लग रहा था कि यहाँ पर एज चैंपियन बन जाएंगे, लेकिन उन्होंने यहाँ पर कांग्रेट्स करा यहाँ पर Roman Reigns को। तो Raftaar ने भी कह सकते हो इस बार की रेसलमेनिया यहाँ पर देखी और उन्होंने बताया कि कितना यहाँ पर WWE ने यहाँ पर शो मतलब WWE ने कितना एपिक शो यहाँ पर पुटअप करा है, कितना अच्छा शो यहाँ पर दिया है। तो कहना होगा यहाँ पर इस बार की रेसलमेनिया जैसे कि मैं कह रहा हूँ काफ़ी ना बढ़िया थी, फैंस वहाँ पर आए थे तो काफ़ी सारे लोग वेट कर रहे थे, क्योंकि पूरे साल से हम देख रहे थे, इतने साल से मतलब काफ़ी टाइम हो गया जब से फैंस आए नहीं थे, थंडर डोम यहाँ पर चल रही थी, तो काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पर देखना था कि रियल फैंस आते हैं तो यहाँ पर होता क्या है। और कह सकते हो कि काफ़ी काफ़ी अच्छी रेसलमेनिया हमें देखने मिली, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे मैचेस थे और जो यहाँ पर सबसे बड़ा मैच था यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए, उसी के बारे में यहाँ पर Raftaar ने भी बात करी है। तो आपका क्या कहना है इसके बारे में, आपका क्या सोचना है इसके बारे में कि हम तो WWE देखते ही हैं, लेकिन यहाँ पर जो कुछ बॉलीवुड के भी कह सकते हो एक्टर्स वगैरह हैं, सिंगर्स वगैरह हैं, Raftaar वगैरह, ये सारे लोग भी WWE को देखते हैं। तो WWE चीज़ ही ऐसी है कि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोई इसको देखता है, मतलब हर उम्र का मतलब इंसान यहाँ पर इसको देखता है, बच्चे भी देखते हैं, बड़े भी देखते हैं। तो WWE चीज़ ही यहाँ पर ऐसी है। कमेंट करके बताना आपका इसके बारे में क्या कहना है, जो भी इसके बारे में नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही इस वीडियो को लाइक किए बिना कहीं नहीं आना, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करके आना और कमेंट करके अपनी राय इसके बारे में ज़रूर बताना, और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार के, तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।